दोस्तों, स्वागत है कम्युनिटी चैनल पर market Ki information पर लेकर आपके लिए शानदार वीडियो। टला नहीं है कोरोना का खतरा, डब्ल्यू एच ओ ने चेताया म्यूटेशन जारी, नए कई और वेरिएंट्स आ सकते हैं, लेकिन इन वेरिएंट्स से आपको डरने की फिलहाल ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये market को एक तरीके से थ्रेट करेगा इनडायरेक्टली तरीके से, क्योंकि ये एक अ, अच्छी खबर तो नहीं है, ना ही ये ज़्यादा बुरी खबर है, लेकिन एक बुरी खबर तो है market के लिए। तो market को यहाँ से काफ़ी कुछ जो है वो फेस करने को मिल सकता है, क्योंकि जैसे जैसे ये चीज़ बढ़ती आएगी और म्यूटेशन आते जाएंगे और, और केसेस बढ़ते आएंगे तो थोड़ा बहुत रेस्ट्रिक्शन का माहौल तो बना ही रहेगा। तो कल के market के लिए काफ़ी चीज़ें हैं जो मैं आज, अ, आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ। भारत से शेयर बेचकर निकल रहे विदेशी निवेशक और फरवरी में भी ये हालात जो हैं अभी तक जारी रह चुके हैं। कितनी हुई निकासी मैं आपको बता देता हूँ। फरवरी से पहले पखवाड़े में भारतीय बाजारों से 14,935 करोड़ रुपए की निकासी कर ली है। लगातार चौथा महीना जबकि एफपीआई जो है ना वो अपना पैसा निकालता जा रहा है, तो ये एक और थ्रेट है बेसिकली market के लिए, ठीक है। उसके बाद में आगे चलते हैं तो यहाँ पर आपको यूक्रेन रशिया टेंशन जो है बेसिकली द ब्लैक सी में उगल रहे नौसेना के 30 युद्धपोत अमेरिका ने भी भेजे टॉमहॉक मिसाइलों से लैस 4 विध्वंसक। तो यहाँ पर अभी वर्ल्ड वॉर 3 का खतरा जो है स्टिल बना हुआ है। वार्ता काफ़ी हुई फ़ोन पर लेकिन नहीं हुआ कुछ भी हल। उधर अमेरिका ने जो है भारत को बोला कि आप उनका साथ ना दे रूस का, लेकिन, अ, भारत ने रूस का साथ, अ, देने के लिए मना ही नहीं किया और रूस के साथ में हमेशा के लिए खड़ा रहा है। तो यहाँ से एक अच्छी, अ, जो चीज़ है कि आपका जो रिलेशन है वो रशिया से है और रशिया आपको पता है कि कितना डोमिनिक है बेसिकली अभी तक में। बिटकॉइन, ईथर, सोलाना सहित सभी बड़े बड़ी क्रिप्टो करेंसियों के भाव गिरे। और भाव क्यों गिरे? क्योंकि अमेरिका में जो है वो बेसिकली इन्फ्लेशन का असर हो रहा है और वो ऐसा नहीं है कि केवल शेयर market के ऊपर है, वो पूरी की पूरी तरीके से हर market के ऊपर है, चाहे वो क्रिप्टो करेंसी हो चाहे और कोई बाजार हो। वैश्विक रुख मुद्रास्फीति से आंकड़ों से तय होगी बाजार की दिशा। तो, अ, जो मुद्रास्फीति है उससे काफ़ी जो है फ़र्क पड़ेगा, यही मैं आपको बता रहा हूँ। तो जानकार क्या कहते हैं बेसिकली अगर आप देखें तो दुनिया भर के बाजार में अमेरिका के बाजारों में भारी बढ़ोतरी होने की संभावना के बीच जो है ना वो कल का जो market बना हुआ है, तो कल का market काफ़ी टेंशन भरा आपके लिए रहने वाला है, ठीक है। जब आपको पहले से पता टेंशन वाला रहने वाला है तो आपको टेंशन लेनी ही नहीं चाहिए, ठीक है। और ये इवेंट बेस, अ, जो है बेसिकली करेक्शन आएगा। तो इवेंट बेस्ड करेक्शन क्या होता है, एक या दो दिन के लिए करेक्शन होता है, लेकिन आगे ये चीज़ आपको देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि जो करेक्शन होना है वो होके रहेगा, उसमें आप और हम कुछ नहीं कर सकते हैं, ना ही और कोई बड़े दिग्गज कुछ कर सकते हैं। नुकसान आपको होगा, बड़े दिग्गजों को भी होगा, पूरी तरीके से हर तरीके से हर आदमी को हर और हर बड़े दिग्गज को जो है ये चीज़ झेलने को मिलेगी। बीएसई की टॉप 10 कंपनियां अगर आप देखें तो उनमें से 9 का जो मार्केट कैप है वो नीचे गिर गया है। टीसीएस को सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ। तो ऐसा नहीं है कि आपके ही कोई भी शेयर हो, भले ही आपके पोर्टफोलियो में कोई भी शेयर होता तो आपको नुकसान ही होता। तो जब बड़े-बड़े एनएसई के शेयर ही गिर गए हैं, बीएसई के टॉप 10 कंपनियों के शेयर गिर गए हैं, तो आपका पोर्टफोलियो भी गिरना लाजमी है। तो उससे घबराएं नहीं, बस पेशेंस रखें थोड़ा सा market को वापस से स्टेबलाइज होने में। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि market स्लो डाउन की तरफ है, और उस तरीके से जो है market के अंदर में ये स्थिति बनी रहेगी। और मैंने आपको बताया कि बिग बुल रन जो स्टार्ट होगा वो मिड ऑफ मे से स्टार्ट होगा। तो ऐसा नहीं है, हो सकता है शायद पहले से भी स्टार्ट हो जाए, इवेंट बेस्ड है, क्योंकि अगर इलेक्शंस के जो रिजल्ट है जो 10 तारीख को आने वाले हैं उसका भी काफ़ी बड़ा जो है प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। अगर वो पिछली वाली गवर्नमेंट सेंट्रल में रहती है तो उसका जो है काफ़ी बड़ा इम्पैक्ट देखने को मिलेगा भारतीय शेयर बाजार के ऊपर में, ठीक है। एयर इंडिया में जुड़ी एक और कंपनी बेचेगी सरकार और उसका जो पूरा प्लान है वो मैं आपको बता देता हूँ। एयर इंडिया की जो खरीदारी है वो बेसिकली टाटा ने की। अब टाटा के बाद में क्या हुआ है कि टाटा के बाद में एयर इंडिया के वैश्विक विकल्प की व्यवस्था ए I S A M का इस्तेमाल किया जाए ताकि केंद्रीय सार्वजनिक उपक्रमों के विनिवेश की वैकल्पिक व्यवस्था को प्रयोग में भी लाया जाए, ठीक है। वहाँ पर जो है आ, मंत्री जी हैं जो एम टी एन एल वाली जो एक कंपनी है बेसिकली टेलीफोन से रिलेटेड, उसको सेल करना चाह रहे हैं। राकेश झुनझुनवाला को भी देखिए कितना बड़ा नुकसान हुआ है। राकेश झुनझुनवाला की नेटवर्थ इन दो स्टॉक में आई गिरावट के चलते एक ही दिन में 426 करोड़ रुपए घट गया, मतलब इनको 426 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। तो हमें और आपको अगर नुकसान देख रहे हैं तो देखिए मैं आपको पहले ही बोल दिया कि चाहे कोई भी हो, नुकसान सबको होना है, चाहे कितना ही बड़ा दिग्गज हो, सबको होना है, सबको घाटा होना है, तो आपको वो झेलना पड़ेगा। देखिए इनकी जो नेटवर्थ थी ना, अगर आप कोविड की बात देखेंगे तो नेगेटिव में चली गई थी, लेकिन इन्होंने पैसा निकाला नहीं, जबकि आपका नुकसान जो है कितना हुआ होगा, लाख, दो लाख, तीन लाख, दस लाख, बीस लाख। इनका नुकसान बीस बीस हज़ार करोड़ रुपए, दस हज़ार करोड़ रुपए तक का नुकसान इनको देखने को मिला था जब कोविड आया था। लेकिन उन्होंने पैसा निकाला नहीं, उन्होंने पेशेंस रखा और इनको market ने उससे ट्रिपल रिटर्न निकाल के दिया, ठीक है। और उधर येस बैंक से न्यूज़ आती हुई कि येस बैंक का जो प्लान है मैच्योरिटी से पहले भुगतान को मिली उनको मंजूरी, तो ये एक काफ़ी अच्छा जो है येस बैंक के फेवर में एक डिसीजन आया हुआ है। बैंकों के मुताबिक पूंजी जुटाने से जुड़ी समिति की बैठक में निर्णय लिया गया और ये बॉन्ड जो है एक हज़ार सात सौ चौंसठ करोड़ रुपए का है। कंपनी ने बताया कि 2012 में जून दिसंबर दौरान जारी किए थे कुल आठ बॉन्ड के समय पहले भुनाने की जाने थे। ये बॉन्ड 2022 और 27 के दौरान मैच्योर होने थे। तो मैं आपको वही बता रहा हूँ, एनसीडीज जो हैं वो भी इसी तरीके से होते हैं, जो मैच्योर होने पर आपको पैसा वापस रिटर्न करती है। तो इसी तरीके से देखिए येस बैंक को भी जो बॉन्ड्स हैं बेसिकली वो मैच्योर होने थे 2022 में, 2027 में। तो 2022 के जो बॉन्ड्स मैच्योर होने थे तो उनका पैसा उनको भुगतान करना है एक हज़ार सात सौ चौंसठ करोड़। वो कम, वो कंपनी हो चाहे बैंक हो या कोई भी हो, जो भी बॉन्ड जारी करेगा वो ये मैंडेटरी है कि आपको उसका रीपेमेंट करना पड़ेगा। ये मस्ट है, चाहे आप कुछ भी बेच कर करें, चाहे पैसे उधार लेकर करें किसी और से, लेकिन आपको करना पड़ेगा। भारत के इस बड़े बिजनेसमैन का कहा दुनिया को अलविदा, तो जिसकी हम बात कर रहे हैं वो है बजाज जी। तो बजाज जी ने जो है बेसिकली काफ़ी अपना वर्चस्व रखा market के अंदर में और उसके बाद में जो है अंतिम सांस ली है, ठीक है।
यहाँ पर बजाज के जो शेयर्स हैं, कल हमें ये देखने का बहुत बड़ा उत्साहित होंगे कि कल बजाज के जितने शेयर्स होते हैं उनके अंदर में कितना मतलब मूवमेंट देखने को मिलता है, कितना मतलब वो वहाँ से मूवमेंट करते हैं। तो वो अगर उनके मूवमेंट के मुताबिक ही हम आगे ज़्यादा अच्छा क्लियर विजन ले पाएँगे कि अगर ऐसे ही बड़े दिग्गज कंपनी के किसी बड़े चेयरपर्सन को अगर कुछ होता है तो उसका इम्पैक्ट कितना पड़ता है market के ऊपर में। उसके अलावा एबीजी फ्रॉड का केस भी बीच में आ गया वीकेंड के टाइम पे, जिसके अंदर काफ़ी बैंकों ने इनको पैसा दिया गया था, एसबीआई चाहे आईसीआईसीआई हो, ठीक है, एचडीएफसी को छोड़ के ऑलमोस्ट सारे बैंकों से इन्होंने पैसा लिया हुआ था, जो कि बैड डेब्ट्स बन गया एक तरीके से। और वो बैड डेब्ट जो है ना नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की तरह काम कर रहे हैं। आईसीआईसी द्वारा एक ऑडिट के अंदर में जो है आपको ये देखने को मिला था। उसके अलावा काफ़ी जो बैंक्स है वो इसमें संलिप्त है, इसके कारण जो है बैंकों के शेयर्स के ऊपर भी काफ़ी इंपैक्ट देखने को मिला। तो देखिए अभी तक market में कोई अच्छी न्यूज़ नहीं चल रही है, हम और आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। market को थोड़ा सा आपको पेशेंस ही लेना पड़ेगा। आपको पता है तो आपको बस आपके अंदर में इतना पेशेंस होना चाहिए कि आप market को आप रेड जोन में देख सको। अगर आपने एक तरीके से घाटे वाले टाइम को बेयर कर लिया ना, तो मैं आपको बोल रहा हूँ आप हर टाइम को, हर बुरे से बुरे टाइम को बेयर कर सकते हैं। बस आपको पेशेंस रखना है। अगर आप market में पैसा नहीं डालना चाहते, नो इशू, लेकिन आपको एटलीस्ट आपका टाइम तो देना पड़ेगा। अगर आपको वापस से रिटर्न चाहिए market से, तो मार्केट्स में वापस से बूम आएगा। थोड़ा बहुत ये ग्लोबल जो टेंशन्स है वो ख़त्म हो जाएं, एक बार फैब के अंदर में ऑलमोस्ट सारी ग्लोबल टेंशन्स ख़त्म हो जाएंगी, तो मार्च से हम थोड़ा बहुत जो है रिलैक्स फील कर सकते हैं। क्योंकि देखिए कोविड है, कोविड भी ख़त्म हो जाएगा, यूएस और रशिया की जो टेंशन है वो उसका भी कोई कंक्लूजन रिजल्ट आ जाएगा, और जितनी भी रेट्स वगैरह जो भी बढ़नी है बजट से रिलेटेड जो भी कुछ आना है वो भी इसमें हो जाएगा फैब के अंदर में। तो और दस पंद्रह दिन बचे हैं फैब को निकलने में, तो उसके बाद के अंदर में आपको काफ़ी जो है कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा और market बुल रन की तरफ वापस से स्टार्ट देखने को आपको मिल सकता है। उसके अलावा हमारे प्रीमियम ग्रुप जो है वो आप ज्वाइन कर सकते हैं थाउजेंड रुपीज़ में एक ग्रुप, पंद्रह सौ रुपये में तीनों ग्रुप। आपके ऊपर है कि आप कौन सा ऑप्शंस लेते हैं। हम आपको लेवल सारे देते हैं, हर हर तरीके से प्रॉफिट होता है, market चाहे नीचे जाए चाहे ऊपर जाए। अब देखिए market जब नीचे आ रहा है तो आपको एटलीस्ट ट्राई करना चाहिए ना आपकी कमाई कहाँ से हो, तो वो इन प्रीमियम ग्रुप से आपको कमाई हो सकती है जो कि हम डेली कर रहे हैं। तो एटलीस्ट आपको जब market नहीं चल रहा है तो आपको जो पैसा है वो इसके अंदर में डालकर और आपको अपना जो अर्निंग जो है वो कमाते रहना चाहिए। तो इसलिए हमने प्रीमियम ग्रुप लाए हैं जिसके अंदर में आपको फॉर श्योर कॉल्स मिलते हैं।
और ये हमारा ग्रुप का नंबर है, आप चाहें तो इस पर मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पर वन टू ज्वाइन, ठीक है। ये नंबर आप सेव कर सकते हैं। ढाई सौ रुपये पर मंथ का फीस है, जहाँ पर आपको इसी टाइप की सारी नॉलेज आपको मिल जाती है, कंसल्टेंसी आपको मिल जाती है पूरे एक महीने के लिए, और ये आप एक दिन के अंदर पैसा जो है रिकवर कर सकते हैं। कभी भी market के अंदर नीचे मैंने एंजल ब्रोकिंग zerodha दोनों का लिंक दिया हुआ है। बेसिकली क्यों? क्योंकि दोनों के अंदर आपको अकाउंट खुलाना है। क्योंकि देखिए जब आप ऑप्शन ट्रेडिंग वगैरह करते हैं ना तो आप बैंक्स के साथ में करते हैं तो आपको सौ रुपये पर ट्रांजेक्शन देना होता है, जहां पर इन दोनों के अंदर आपको बीस रुपये पर ट्रांजेक्शन ही लगता है, ठीक है। zerodha के अंदर में लाइफ टाइम brokerage फ्री है, आपको brokerage नहीं देना होता, दो सौ रुपये बस साल का देना होता है। एंजल ब्रोकिंग के अंदर आपको दो सौ रुपये में नहीं देना होता, अकाउंट ही फ्री है।
और आप में इसको तीन गुना मार्जिन मिल जाता है आपको एंजल ब्रोकिंग के अंदर में, ठीक है। एक महीने के लिए brokerage आपको फ्री मिलती है और एक महीने के लिए जो है आपको मार्जिन ब्लॉक भी फ्री मिलता है कि अगर आप किसी ऑप्शन के शेयर को अगर आप सेल करते हैं तो डेढ़ लाख रुपए जो आपको ब्लॉक करने पड़ते हैं किसी भी शेयर को बेचने के लिए, वो एंजल ब्रोकिंग के अंदर में आपको फ्री मिलता है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, अकाउंट भी फ्री और brokerage भी एक महीने के लिए फ्री। तो आप चाहें तो दोनों के अंदर अकाउंट खुला सकते हैं, नीचे दोनों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, कभी आप किसी से भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, कभी एंजल से कभी zerodha से, एज पर योर कन्वीनियंस, ठीक है। लेकिन दोनों में क्या अंदर अकाउंट खुलाएंगे तो आपका brokerage जो है वो बिल्कुल मिनिमम हो जाएगा, वो भी एक टाइप की जो है आपका प्रॉफिट ही है, सेविंग्स भी आपका एक तरह का प्रॉफिट ही है जो आपको दिखता नहीं है, इनविजिबल होता है, लेकिन आप पे करते रहते हैं उसको आपके अदर बैंक अकाउंट्स के साथ में, जिसके अंदर आपका डीमैट अकाउंट खुला हुआ है या फिर और अदर डीमैट्स अकाउंट्स के अंदर में। सो नीचे दोनों के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां जाके आप दोनों का आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, दोनों के अंदर आप अकाउंट खुला सकते हैं। कोई भी दिक्कत आती है आप मुझे आप डीएम कर सकते हैं इसी नंबर पे। So guys thank you so much.